तो आज का हमारा चैप्टर है इंग्लिश का चैप्टर नंबर 24 जिसका नाम है CO-OPERATE AND PROSPER. सो ये अमूल का पूरा वो बिजनेस है, वो कैसे बना था फार्मर्स को मिला के और उनकी हेल्प करके, उसी के ऊपर है। तो देखते हैं यहाँ क्या लिखा है। The people of Gujarat were mostly farmers. They reared cattle but remained poor. Despite their hard work, they always remained in want. The poor plight of these farmers moved the heart of the Iron Man of India, Sardar Vallabhbhai Patel. He was determined to bring prosperity into their lives. So he decided to organize them into a cooperative force and provide them with a steady source of income. This task was assigned to Mr. Tribhuvan Das Patel. He united the disorganized farmers and started a cooperative dairy unit. This system of cooperative effort eliminated the middlemen who harassed and exploited the ignorant farmers. But Tribhuvan Das Patel found it difficult to compete with a British dairy in Mumbai. तो अगर आप सो देखेंगे तो ये जो स्टोरी है ना, ये उस टाइम की है जब, अ, मतलब सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, फ्रीडम स्ट्रगल चल रहा था और मतलब तब अंग्रेज़ भी आए हुए थे इंडिया में, और उस टाइम पे ये मतलब कोऑपरेटिव, अ, जो डेयरी यूनिट बना था अमूल का, अ, तो वो बना था। तो इसीलिए यहाँ पे ये भी दिखाया गया है कि किस तरीके से ब्रिटिशर्स के साथ, अ, वो कम्पीट भी करता था। तो यहाँ पे, अ, जो मतलब गुजरात के जो लोग थे ना, वो मोस्टली फार्मर्स थे, मतलब जो उनके पास या तो वो फार्म्स होते थे या तो फिर वो गाय और ये सब ही होते थे उनके पास, अलग-अलग टाइप के गाय, शीप्स और ये अलग-अलग एनिमल्स होते थे, उससे वो अपना गुजारा करते थे। उनके पास एनिमल्स तो होते थे, कैटल होते थे, पर वो फिर भी पुअर ही रहते थे, वो गरीब रहते थे, वो बहुत मेहनत करते थे, लेकिन उनको जितना चाहिए था उतना पैसा भी उनको नहीं मिल रहा था। अब ये सब सुन के जो आयरन मैन मतलब लोह आदमी है जो इंडिया के, जिनका नाम है सरदार वल्लभ भाई पटेल, और तो उनका मतलब दिल भर आया और उन्होंने सोचा कि इनके लिए कुछ करना चाहिए, इनकी लाइफ को अच्छा बनाने के लिए कुछ करना चाहिए। तो उन्होंने सोचा कि एक कोऑपरेटिव फोर्स, यानी सबको मिला के और सबको एकजुट करके उनसे एक हेल्प लेके, एक सबको मिला के कुछ ऐसा बनाना चाहिए, एक संघ बनाना चाहिए जिससे कि, अ, मतलब एक मतलब you know business but in terms of कि किसी एक के अच्छे के लिए नहीं, सबको मिला के एक बिजनेस। तो इसलिए वहाँ पे कोऑपरेशन आ जाता है। तो अब इस तरीके का वो बनाना चाहते थे सो that कि उनको एक हमेशा वाला इनकम मिले। अभी क्या है ना कि दूध एक ऐसी चीज़ है जिसमें हमेशा आपको इनकम मिले ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, बिकॉज़ हो सकता है दूध फट जाए, दूध का कुछ और इस्तेमाल ना हो पाए। अभी आइसक्रीम और ये सारी चीज़ें हम कैसे फ्रिज में स्टोर कर देते हैं, दही फ्रिज में स्टोर कर देते हैं और रेगुलर उसकी डिमांड जब होती है जो चाहे ले सकता है, पर ये पहले तो था नहीं, तो दूध फेंका जाता था, दूध बहुत वेस्ट होता था। तो इस तरीके से दूध का बहुत ज़्यादा कह सकते हैं कि वेस्टेज होता था या फिर उसका सही इस्तेमाल भी नहीं हो पाता था, और जो फार्मर्स भी थे वो भी गरीब ही रहते थे। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सरदार वल्लभ भाई पटेल ने सोचा कि इनको एक स्टेडी इनकम, मतलब हमेशा उनके दूध का इस्तेमाल भी होता रहे और इस वजह से उनको पैसा भी मिलता रहे, दूध और कुछ वेस्टेज ना हो, इस तरीके का कुछ करने का सोचा। फिर उन्होंने ये काम दिया मिस्टर त्रिभुवन दास पटेल जी को। तो उन्होंने सोचा कि फार्मर्स को ऑर्गेनाइज करेंगे और एक डेयरी यूनिट बनाएंगे, यानी कि दूध के सामान जहाँ पे मिलते हैं, श्रीखंड हो गया, दूध हो गया और दही, घी, ये सारी पनीर, ये सारी चीज़ें जहाँ मिलती है उस तरीके का डेयरी यूनिट बनाएंगे। अब इससे क्या होगा कि जो उनके जो मिडिल मैन है कि अगर उन, उनका दूध नहीं बिका या कुछ भी नहीं बिका तो उनको, वो मिडिल मैन को देते थे, फिर वो मिडिल मैन उनको एक्सप्लॉइट करता था, उनसे तो बहुत कम पैसे से ख़रीद लेता था उन फार्मर से, लेकिन जब बाकी जगह पे बेचता था तो बहुत ज़्यादा पैसों में बेचता था। तो इसीलिए वो मिडिल मैन को हटाने के लिए डायरेक्ट एक ऐसा संघ बनाए जहाँ पे कि ये लोग आके दूध दे सके, जो भी उन्होंने अपने एनिमल से निकाला है, और उसका इस्तेमाल किया जा सके फॉर मिल्क जो भी यूज़ करने के लिए, तो उसका इस्तेमाल कर सकें इसीलिए, और मिडिल मैन को हटा सके, इसलिए उन्होंने त्रिभुवन दास पटेल जी ने किया। पर उनको प्रॉब्लम ये आ रही थी कि उनको कम्पीट करना पड़ रहा था ब्रिटिश डेयरी जो कि मुंबई में है, और वो क्योंकि पूरे इंडिया में सप्लाई कर रहे होंगे, तो इस तरीके से इन्हें यहाँ पे इसलिए प्रॉब्लम आ रही थी। उसके बाद at this point of time it was kind providence that brought a young, energetic, intelligent and ambitious Indian engineer trained in America to work at the Dairy Research Institute, Anand. Tribhuvan Das sought this clever young man's assistant, assistance. This young man was none other than Verghese Kurien. He helped Tribhuvan Das to set up a processing plant. This marked the birth of Amul and the rest is history. Shall we trace the history and the man who made this history? It tells how he strove incessantly in order to expand Amul milk unit. It also tells us about how through his relentless effort, efforts the dream of Vallabhbhai Patel was fulfilled. तो क्या हुआ ना कि अब जब इतनी प्रॉब्लम्स आ रही थी कि कॉम्पीट करना पड़ रहा था, कंपटीशन चल रहा था ब्रिटिश मतलब डेयरी यूनिट के साथ, तो उन्हें लगा कि एक ऐसा, उनको पता चला कि एक ऐसा आदमी आया है जो कि मतलब एक इंडियन स्टूडेंट है जो कि बाहर पढ़ के आया है और वो डेयरी में वो बहुत रिसर्च, डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट में अमेरिका में पढ़ के आया है और वो उसको पता है ये दूध का व्यापार और इसको कैसे संभालना है, कैसे करना है, और वो फ़िलहाल आनंद जो जगह है गुजरात में वहाँ पे है। तो उन्होंने सोचा इसकी मदद लेनी चाहिए और उनका नाम क्या था जिसकी मदद त्रिभुवन दास जी लेने गए, उनका नाम था वर्गीस कुरियन। तो फिर उन्होंने वो आए और उन, उनकी वजह से अमूल सेटअप हो पाया। और ये ही बताता है कि वो इस अमूल की हिस्ट्री किस तरीके से बनी। और हम अब इसके आगे जानेंगे कि कैसे अमूल मिल्क का जो ये पूरा यूनिट है, पूरा बिजनेस है वो बन पाया, कोऑपरेटिव यूनिट है जो बन पाया। और उसके वजह से वल्लभ भाई पटेल जी का जो सपना है वो भी पूरा हो पाया, क्योंकि वर्गीस कुरियन ने अपना इतना ज़्यादा एफर्ट्स दिया इस डेयरी यूनिट को बनाने में, संभालने में और बड़ा करने में, सबकी मदद करने में, इन सब चीज़ों में। Doctor Verghese Kurien was born in Calicut on 26 November 1921. He got his first degree in physics and he studied BE Mechanical Engineer at the University of Madras. He went on a scholarship to the USA and passed MS degree with distinction. He was also very good at cricket, tennis and boxing. When he returned to India, he joined the government dairy at Anand in Gujarat as a dairy engineer. But he felt it was not a challenging job for him. So he agreed to help Mr. Tribhuvandas Patel in setting up a milk processing plant. This was how the Amul dairy came into existence in Gujarat. तो अभी क्या हुआ ना कि वर्गीस कुरियन कैलिकट में उनका जन्म हुआ था 26 नवंबर दो ह-, अम, दो हज़ार नहीं, उन्नीस सौ इक्या-, इक्यासी, इक्यासी तो एटी वन हो जाएगा राइट, अम, बीस इक्कीस, उन्नीस सौ इक्कीस में, मैं क्यों <laughs> क्या ही बोलूँ, अ, जब इंग्लिश के नंबर्स को हिंदी में ट्रांसफ़र करना होता है ना तो दिमाग थोड़ा सा चकरा जाता है। एनीवेज, तो उन्होंने फ़िज़िक्स की डिग्री हासिल की और फिर उसके बाद उन्होंने बीई किया मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, मतलब बैचलर्स इन इंजीनियरिंग किया मैकेनिकल इंजीनियरिंग में यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास से। फिर वो उनको स्कॉलरशिप मिल गया तो वो यूएस से चले गए। फिर वहाँ से उन्होंने, अ, मास्टर्स की डिग्री हासिल की, मास्टर्स इन साइंस, और उसके बाद वो ये सब डिस्टिंक्शन में तो हो गया उनका मास्टर्स का डिग्री, पर उसके अलावा वो क्रिकेट में भी अच्छे थे, टेनिस में भी अच्छे थे और बॉक्सिंग में भी अच्छे थे। तो उनके वो कुछ बहुत अच्छी हॉबीज़ थी। और इसके बाद जब वो इंडिया वापस आए तो उन्होंने गवर्नमेंट की डेयरी, गवर्नमेंट यानी कि तब की जो गवर्नमेंट थी ब्रिटिश गवर्नमेंट, तो उनकी जो डेयरी थी वहाँ पे आनंद गुजरात में, आनंद जो जगह है वहाँ पे उन्होंने एज डेयरी इंजीनियर ज्वाइन किया। पर उन्हें लग रहा था कि ये कोई चैलेंजिंग जॉब नहीं, मतलब वो काफ़ी कह सकते हैं कि बड़ा सोचने वाले, बड़ा विचार रखने वाले टाइप के व्यक्ति थे। तो उन्हें लगा कि यार इसमें कोई मज़ा तो आ नहीं रहा है, तो उन्होंने सोचा कि मैं त्रिभुवन दास पटेल जी जिन्होंने मुझको अप्रोच किया है, मुझसे मिलना है कि आप हमारी मदद कर दीजिए, तो मैं इनकी मदद कर देता हूँ मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट को बनाने में, यानी कि ये जो मशीनरी और इससे दूध को लेकर जाना, फिर उससे अलग-अलग चीज़ें बनाना, दूध, दही, घी एट्सेट्रा एट्सेट्रा, और उस तरीके का फिर वो अमूल डेयरी, अ, फिर बन पाया गुजरात में।